सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस चैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुवविचार सी मनुश्य को चाहिए कि क्रोध को दया से, बुराई को भलाई से परास्त करे आपका दिमाग जिसकी कलपना करता है वही आप हासिल करते हो आज की कर्वि सच्चा यही है कि लोग पैसे वाले को महत्व देते हैं चाहिए सामने वाले व्यक्ति का चरित्र, इरादा और आदती कैसी भी क्यों न हूँ कमल तभी साफ और अच्छा लिख पाती है जब वो थोड़ा जुक कर चलती है वही हल जिन्दगी में इनसान का है आज का पंचांग 18 अप्रेल 2021 दिन रवीवार चैत्रमास के शुक्लपक्ष के सश्टी तिथी रात्री 10 बच कर 35 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद सब्तमी तिथी प्रारम होचाईगी आद्रनामक नक्षत्र सुब़ 5 बच कर 2 मिलट तक रहेगी इसके उपरान उनर वशुनामकनक छेत्र प्रारम हो चाएगी आज कर आहू काल अर्थाद दिन का सबसे असुपसम में साम पांच बच कर दस मिलट सी छे बच कर पैतालिस मिलट तक रहीगा आज कभी जीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में दोपहर बारा बचे से बारा बच कर इंक्यावन मिलट तक रहीगा आज चेंदरमा मिथों राशी पर संशार करेगी और आज शूरिय मेश राशी पर रहेंगी कुम्रा से 18 अप्रेल 2021 दिन रवी बार विश्ने संबंदित किसी मिटिंग में आपके मन मुताविक मुड आने की संभावना है आप आज शान केंतों दृड़ हैं आपने खुप सोस समझ कर फैसले लिये हैं कारिस्तल पर शकारात्मक बदलाव होंगे किसी पुराने दोस्ते से मुलाकाश शंभव है घर पर सांद और शंतुष्ट बने रहेंगे बहुद एक उन्नती होगी प्रीजनों के ओर से कोई खुश कर देने वाली खबर भी मिलेगी घर के रख रखाव तथा सुक्ष्विधाओं सम्मंधित चीजों की ओनलाइन स्वापिंग होने में खुशी मैशूश करेंगे किसी समास सेवी संस्था से जूडने का मौका भी मिल सकता है जिसे आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा आज हम निश्चिन्त किये हुए कारियों को पूरा करने की कोशिश खुश से ही करेंगे जिसे आपको नई जनकारी और आर्थिक प्रगती भी प्राप्त होगी फिल हाल सभी से दूरियां बनाये रखना ही आपके लिए कठीन रहीगा जब तक आपको अपने लक्ष की प्राप्ती नहीं होती तब तक अपना मन भटकने ना दी काम से सम्मंदित रुकी हुई बातों को गती प्राप्त होगी रिलेसंसिप को बहतरीन बनाने के लिए व्यक्ति गत जीवन के साथ रिलेसंसिप पर भी ध्यान देने की आवशक्ता है कड्य सम्मंदित बाधा रह सकती है परवार में पिता से बड़ी उम्मर के लोगों से सम्मंदित समश्य रह सकती है जुझ लाहट के इस्तिती भी रह सकती है सौप्ट ड्रिंग वैपारियों के लिए दिन अच्छा रह सकता है कॉस्टमेटिक का वैपार लाब दे सकता है खान पान का विशेद ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा मल्टिनेशनल कमपनी में कारेरत लोगों को जटकलक सकता है विदेश यात्रा टाई में पढ़ सकती है सिरदर्द भी रह सकता है कोई महत्वपूर्ण वैक्ति साद आपको गलस समझ ले सवधार रहे और सही तरीके से अपनी बात उनको समझाने का प्रियास करें अगर यह वैक्ति वैपारी के वैक्ति गत रूप से आपका प्रिय है तो आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि आप उनसे जगड़ा ना करें जगड़े से भविश्य में परशानी ही होगी आज अब अराम फरमाएं वह अपने आसपास के लोगों के साथ मज़ा करें इन रिस्तों से आपको भविश्य में बहुत लाब होगा आपने अपने घर वालों के साथ भी एक गहरे रिस्ते की निव रख दी है अपने परिवार वा रिस्तेदारों के साथ अपने शम्मंधों को ऐसे ही बनाय रखने की कोशिश करें शोधानिया गलत फैमी की वज़े से किसी नजदी की मित्र अत्वर रिस्तेदार के साथ मन मुटाव हो शकता है पर अंतु परिस्तेदियों को सम्हालना आपकी ही परशानी रहेगी इस से में कोई भी महत्वपूर्ण निर्ना लेना उचित नहीं है बात करते हैं लव लाइफ की पती-पत्नी के संबन सौहारद पूर्ण रहेंगे तथा परवार में भी खुसी भर शुखत मोहर रहेगा दिन के शुरुआत अच्छी होगी आपने नीजी संबन में आपके पार्टनर के खुसी और हसी की रोनक बिखरी रहेगी आपने अपनी नीजी जिन्दगी में मुश्किल दोर देखा है इसलिए अब आपको अपने पार्टनर के साथ गूमना फिरना और उनके साथ होने का आनन लेनत चाहिए एक कपल के रूप में खुद पर एक साथ हसने से आपकी सारी चिंताएं एक साथ गायब हो जाएगी आपका प्रेम सम्मद आपके सक्ति की परिक्षा भी लेगा सूचें सिग्रही सम्मन में समानता आ जाएगी अगर आप कुमारे हैं और पार्टनर की खोश लंबे समय से कर रही है तो आज सफलता भी आपको मिल सकती है आपके ऐसे वैक्ति से मुलकात हो सकती है जो आप में रूची रखता है वह कोई दोस्त भी हो शकता है पर वह दोस्ती से आगे बढ़ कर आप में रूची रखने वाला है बात करते हैं करियर की आज के दिन वैपारी कारियों से सम्मन्दित किसी याथा को दर्शाने वाला रहेगा कारिय छेतर पर काम धंदित से सम्मन्दित ओर्डर प्राप्त करने हैं तू कोई दूर की यातर देखी जा सकती है विदेशी दवाओं से सम्मन्दित वैपारी अधिक मुनाफ़ा वसूली करते देखे जाएंगे नौकरी पेश वर्ग में किसी दूर दराज की पार्टी से कोई ओर्डर प्राप्त हो शकता है जिसको लेकर कोई यातरा भी देखी जा सकती है कारिस्थल पर हालात में सुधार आएगा और सहयोगियों का पूरा सहयोग मिलेगा नए रोजगार की तलास कर रहे जातो को को साक्षात कार में सफलता भी मिल सकती है अपने सहयोगियों के साथ तालमिल और कदम से कदम बढ़ा कर चिलने का ये एक अच्छा समय है समीक्चा और हतासा का लंबा समय आप समाप्त होने की और अग्रसर है इसलिए इस खुसी में आप दोस्तों और परवार और अपने उपर कुछ वैव भी कर सकते हैं पर कोसिस करें कि ये ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन के लिए हो कार छेत्र में अभी जैसा चल रहा है उनमें किसी भी प्रकार का दबाव ना करें तथा अपनी योशनाओं में अवान्शित लोगों को सामिल ना करें नौक्ति में वर्तमान इस्थिती जादा नुकूल नहीं है कार अभार के अधिकता भी बनी रहेगी बात करते हैं शेहत की अपने सरीर के विकास के इस्थान पर मांसीक विकास के बारी में सोचें आप अपने आपको तो सारीक रूप से फिट रखते ही हैं लेकिन अपने अध्यधिक काम करने वाले मन का उतना ध्यान नहीं रख पातें सांती रखे किसे ऐसे मनोरंचक कार्य कलाप में हिस्सा ली जिस्सा आपके मन को भी ताजगी का नुभाव हूँ अपना कोश समय खुद को भी दे एक आग रहने और ध्यान की कोशिश करी अपने कई दिशाओं में भागते हुए मन को कोशिश करके अपने विचारों को एक दिसा देने की भी कोशिश करी आज का उपाए आज अब गाय को रोटी खिलाएं शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका दे शुब हूँ